Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम अपोज सीरीज़ को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, कुछ लोग वहाँ पे आ जाते हैं। एक लड़की बोलती है कि मैं ये सोच रही हूँ कि अब लाई हु बाई कौन होगा। Luo Zheng बोलते हैं कौन है, क्या ये डाउसफोर्ड पैलेस से है? तो एपिसोड नंबर 585 की स्टार्टिंग होती है। वो डाउसफोर्ड पैलेस की की हानियान होती है। वो बोलती है मैंने सुना कि लाई हु बाई ने हेवन गैदरिंग प्रोटेक्टर की टोम से चीज़ें उठाई हैं। हु बाई बोलता है हाँ वो मैं हूँ, जो स्वॉर्ड और क्लोथ्स हैं उस टोम के वो मेरे पास हैं। वो जो ओल्ड मैन होता है वो सोच रहे होते नहीं, इस लाई हु बाई ने पहले न्यूज़ को सेंड कर दिया था डाउसफोर्ड पैलेस में। ऐसे तो मैं क्वालिफाइड नहीं हूँ डाउसफोर्ड पैलेस में एंटर करने के लिए अब, पर जो ग्रैंडसन है मेरा उसका रिवेंज मेरे को लेना ही पड़ेगा। वो अपने हैंड से आगे की तरफ अटैक कर रहा होता है, तभी उसके जो हैंड्स होते हैं वो कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। वो बोलता है क्या जो मेरा जेड हैंड शेडो है वो ऐसे गायब हो गई? हाँ नैन बोल रही होती है कि अब लाई हु बाई ने टॉम को ऑब्टेन कर ली है, अगर तुम डिसिपल हो भी डाउसफोर्ड पैलेस के फिर भी तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मेरे बाकी डिसिपल को मेरे सामने मारने की हिम्मत कर रहे हो, तुम तो कुछ ज़्यादा बोल्ड हो। अच्छा ओल्ड मैन पहले शायद डिसिपल था। हाँ नैन बोलती है अब तुम मर सकते हो। वैसे चुटकी बजाती है और वो जो ओल्ड मैन होता है उसके पीसेस हो जाते हैं। Luo Zheng सोच रहा होता है ऐसे अपने इसने हाथ हिलाए और इसने डायरेक्टली एक अदर शोर एलम के पावरफुल वॉरियर को मार दिया। ये वुमन देखने से कुछ ज़्यादा वीक लग रही थी पर ये तो कुछ ज़्यादा पावरफुल है। लाया हु बाई बोलता है कि मैं उनकी मतलब जो बिलोंगिंग्स थी टॉम में उन्हें ले आता हूँ। उन वेल क्लोथ और स्वॉर्ड को ले आता है और बोलता है ये है वो। हानन स्वॉर्ड को पकड़ती है और अपने ब्लड को स्वॉर्ड में लगा लेती है। वो स्वॉर्ड ग्रीन हो जाती है और एनर्जी रिलीज हो रही होती है उससे। हानन बोलती है ये हो रहा, ये स्वॉर्ड तो उसकी है। वो स्वॉर्ड होती है वो रेड हो जाती है और उसमें फाइव स्टार ग्लो होते हैं। जो लॉर्ड होता है हेवन फोर्टिफाइड सिटी का वो बोलता है ये तो फाइव ब्लड रेज हैं, जो ओनर है इस टॉम का वो तो five star heaven gathering protector है, इस स्वॉर्ड के बदले तो फाइव पोजीशंस मिलेंगी। हानन बोलती है कि नहीं ये five star heaven gathering protector की स्वॉर्ड नहीं है, ये हमारे डाउ स्वॉर्ड पैलेस का जो फॉरेन मास्टर था क्वी बोलान उसकी स्वॉर्ड है। ये सुन के Luo Zheng और हु बाई दोनों हैरान हो जाते हैं और बोलते हैं क्या? जो लॉर्ड होते हैं वो बोलते हैं सीनियर क्यों जो इतने ज़्यादा सालों से गायब थे वो एक्चुअली में हमारे ऑल हेवन प्रोविंस में मरे हैं। हानन बोल रही होती है कि जो ब्लड किलिंग स्वॉर्ड है वो अभी भी अपने मास्टर के ओरा को कैरी करके रखा है इसने। 500 साल पहले जो मास्टर थे वो सडनली गायब हो गए और तब से जो डाउ स्वॉर्ड पैलेस है वो मतलब काफ़ी ज़्यादा लोगों को भेज रहे हैं उन्हें सर्च करने के लिए। ये जो हमने रखा था कि टोम से अगर कुछ मिलेगा और हमें वो वापस करेंगे तो हम उन्हें रिवॉर्ड देंगे, ये भी एक तरीका ही था फाइंड करने का मास्टर को, पर मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि मास्टर ऑल हेवन प्रोविंस में ख़त्म हुए होंगे। Luo Zheng सोच रहे थे तो कुछ ज़्यादा हैरानी की बात है कि ये जो टोम स्पिरिट थी वो एक्चुअली में मतलब पैलेस मास्टर थी और वो भी एक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल फोर्स की। इस तरीके से जो कॉपर पीस है वो भी एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी ऑब्जेक्ट ही होगा। हानन बोलती है कि हमारा जो डाउ स्वॉर्ड पैलेस है उनके रूल्स हैं कि अगर तुम फाइंड कर लोगे कपड़ों को तो तुम डाउ स्वॉर्ड पैलेस में एंटर कर सकते हो। एक five star heaven gathering protector के लिए पांच पोजीशंस मिलेंगी, पर इस स्वॉर्ड का ओनर प्रीवियस पैलेस मास्टर था तो मैं तुम्हें टेन पोजीशन देती हूँ। ये सुन के हु बाई हैरान होकर बोलता है क्या दस?
हानियन ये भी बोल रही होती है कि और साथ में ही जो तुम नई चीज़ें फाइंड की हैं मास्टर की, इसकी वजह से तुम्हें रिवॉर्ड्स भी मिलेंगे। ये इक्विवेलेंट है, मतलब जो हेवन फोर्टिफाइड सिटी है इसकी जो वेल्थ है उससे फिफ्टी गुना ज़्यादा। हु भाई बोलता है फिफ्टी टाइम ज़्यादा। फिर वो लूजंग की तरफ देख रही होती है और बोलती है कि तुम्हारा नाम क्या है। ये सुन के ऐसा लग रहा है कि तुम ज़रा भी मतलब हैरान नहीं हुए, तुम्हारे एक्सप्रेशन बिल्कुल नॉर्मल है। लूजंग सोच रहा होता है कि मुझे इस तरीके से हरकत नहीं करनी चाहिए थी, ऐसे तो लोगों को शौक हो जाएगा मेरे ऊपर। लूजंग बोलता है कि मैं लूजंग हूँ, मैं बस चिंता में था, ये रिवॉर्ड कुछ ज़्यादा ही है, ब्रदर हु भाई इस चीज़ को हैंडल ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ऐसा बोला भी जाता है कि एक इंसान की कोई गलती नहीं होती है, पर गलती वो होती है कि उसके पास खजाना हो, मतलब कुछ सीन हो जाए या क्राइम हो जाए इसके लिए। हानन बोल रही होती है तो तुम इसके लिए चिंता में हो? हाँ तुम सही तो बोल रहे हो, अगर इस रिवॉर्ड को मैं हु भाई को दे भी दूंगी तो मुझे ये भी डर है कि काफी ज्यादा जो डाउ स्वॉर्ड पैलेस के लोग हैं वो कुछ ज्यादा ही लालच करेंगे। वो भाई बोलते तो मैं क्या करूँ? हानन बोल रही होती है इससे मेरे को कुछ फर्क नहीं पड़ता है, मैं सिर्फ एक दिन का इंतजार करूंगी, दस लोगों को फाइंड करो जितने ज्यादा जल्दी तुम कर सकते हो, फिर हम यहाँ से चलते हैं। वो वहां से चल जाती है। फिर तभी लूजंग बोलता है कि तुम्हारा जो मास्टर वो मर गया, तुम यहाँ पे क्या मतलब क्यों खड़े हो, तुम ये इंतजार कर रहे हो कि डाउ स्वॉर्ड पैलेस किसी को भेजे तुम सभी को मारने के लिए। वो जो होते हैं उस ओल्ड मैन के साथी वो बोलते हैं नहीं नहीं हम यहाँ से जा रहे हैं। वो बोलते हैं लूजंग क्या मैं करूँ, मतलब करूँ तो करूँ क्या, मैं यहाँ पे इतना ज़्यादा पैसा और इतने ज़्यादा लोग मुझे देख रहे हैं, मैं क्या करूँ। लूजंग बोला चिंता मत करो ब्रदर हु बाय, ये इतना मुश्किल नहीं है इसे सोल्व करने के लिए, तुम्हें सिर्फ मना कर देना है, क्योंकि तुम्हारा स्टार्टिंग से यही पर्पस था कि तुम डाउ स्वॉर्ड पैलेस को ज्वाइन करोगे और वो अचीव हो चुका है, तो तुम मतलब ज़मीन और पैसे के पीछे क्यों पड़ रहे हो, इससे तुम्हें प्रॉब्लम्स ही आएंगी, इससे तुम मर भी सकते हो। वो भाई बोलते तुम सही बोल रहे हो, हाँ मैं यही सोचूंगा। तभी जो हेवन फोर्टिफाइड सिटी का लॉर्ड होता है वो नीचे आ जाता है। हु भाई बोलता है सिटी लॉर्ड तुम वापस क्यों आ गए, और वेल बताओ मुझे कि वो वुमेन कौन थी डाउ स्वॉर्ड पैलेस की। सिटी लॉर्ड बोलता है कि वो इंचार्ज है थर्टींथ अकेडमी जो डाउ स्वॉर्ड की, उसमें उसका असली नाम क्यू हान्यान है, हम रिस्पेक्टफुली उसे क्यू जियो गोंग भी बोलते हैं। उसने मुझे बोला कि लूजेंग को मैसेज देना है। लूजेंग बोलता है क्या मुझे? लॉर्ड बोलता है कि क्यू जियो गोंग ने बोला कि तुम्हें मतलब डाउ स्वॉर्ड पैलेस को ज्वाइन करना ही पड़ेगा, क्योंकि ये जो तुमने आज सिचुएशन क्रिएट की है, अगर तुम हेवन फोर्टिफाइड सिटी में या फिर हेवन प्रोविंस में रुकोगे तो तुम डेफिनेटली क्यू फैमिली के टारगेट बन जाओगे और रिवेंज लेंगे ही, और उस टाइम पे वो नहीं होगी तुम्हें प्रोटेक्ट करने के लिए। लूजेंग सोच रहा था स्टेटमेंट एक फ्रेंडली रिमाइंडर लग रहा है ऊपर से ही, पर एक्चुअल में कुछ और हिंट छुपा हुआ है इसमें। लूजेंग बोलता है क्यू जियो गोंग क्यों चाहती कि मैं डाउ स्वॉर्ड पैलेस को ज्वाइन करूं? लॉर्ड बोलता है शायद वो तुम्हारी एबिलिटीज में इंटरेस्टेड है, जब तुम कीबाओ टोंग से फाइट कर रहे थे तो मैं ऑलरेडी पहुंच गया था जियो जियो गोंग के साथ, वो तुम्हारी एबिलिटी में कुछ ज़्यादा इंटरेस्टेड है, वो जो तुम डाओ एनर्जी को मर्ज कर रहे थे। नंबर बोल रहा होता है लूजेंग हेजिटेट मत करो, हाँ बोल दो। लूजेंग बोलता है क्यों, रीजन तो दो मुझे। नंबर बोलता है यही तो चियू ने बोला था, मैं भी तुम्हारी हेल्प करूंगा तुम्हारे फ्यूचर के प्लान्स के लिए और रास्ते के लिए। लूजेंग बोलता तुम्हें क्या लगता है मैं क्या हूँ? नंबर बोलता है एक चेस पीस हो तुम ऑफकोर्स। लूजेंग फिर बोलता है कि मतलब ऐसे ही बोल देता है सिटी लॉर्ड को कि ठीक है मैं मान जाता हूँ डाउ स्वॉर्ड पैलेस को ज्वाइन करने के लिए। सिटी लॉर्ड बोलता है ग्रेट है। एक और बात मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ, मतलब हु बाई को बोल रहा होता है कि डाउ स्वॉर्ड पैलेस ने तुम्हें टेन पोजीशन दी है, मैं ये सोच रहा हूँ कि हु बाई क्या तुम मुझे एक या दो दे सकते हो, क्योंकि जो यंग मैन है मेरी फैमिली की वो भी डाउसोर्ड पैलेस को ज्वाइन करना चाहते हैं। वो भाई बोलता है ऑफकोर्स तुम लॉर्ड हो हेवन फोर्टिफाइड सिटी के और काफ़ी ज़्यादा अच्छे और अच्छा काम करते हो, मैंने भी तुमसे कुछ ज़्यादा चीज़ें पाई हैं तो नेचुरली मैं भी शेयर करूँगा तुम्हारे साथ अपने रिवॉर्ड्स को। ऐसे कोई बोल रहा होता है कि ब्रदर हू भाई क्या तुम हमें भी पोजीशन दोगे? एक मतलब हू भाई बोलता है हाँ ऑफ कोर्स। वो फिर बोलता है लूजंग को कि ब्रदर लूजंग तुम्हारे साइड से कोई जाना चाहता है डाउसफोर्ड पैलेस में? लूजंग बोलता हाँ मेरे कुछ ओल्ड फ्रेंड्स हैं, मतलब हू भाई लूजंग से पूछ रहा होता है एक्चुअल में। फिर हमें इनर वर्ल्ड के इमोर्टल पैलेस का सीन दिखाई देता है। वहाँ पे डुग्गू होता है। डुग्गू बोलते है ब्रदर लूजंग मुझे गेस करने दो, क्या तुम ऑलरेडी मदर वर्ल्ड में एंटर कर चुके हो? लूजंग बोलता तुम सही बोल रहे हो, तुम्हारी कैसी प्रोग्रेस चली हुई है तीनों की कल्टीवेशन में? स्पेयर वाला जो होता है, वेल मैं नाम भूल गया इसका, वो बोलता है लूज जियान और मैं सी ऑफ ट्रू मीनिंग में एंटर कर चुके हैं कुछ टाइम पहले। ब्रदर डुग्गू अभी भी थोड़े से पीछे हैं पर वो भी कुछ ज़्यादा क्लोज है परफेक्शन में पहुंचने के लिए अपने ट्रू मीनिंग ऑफ डाओ में। लूजंग बोलता है वेल मेरे पास एक अपॉर्चुनिटी मिली तुम्हें एक बड़ी फोर्स की तरफ प्रैक्टिस करवाने के लिए, अगर ब्रदर चंगफेन और लूज जियान सी ऑफ ट्रू मीनिंग में एंटर कर चुके हैं तो मैं तुम दोनों को पहले लेके जाता हूँ बाहर। जाना चंगफेंग बोलता है सच्ची, मैं तो इस दिन का काफी लंबे टाइम से इंतजार कर रहा था। जिजवान बोलती है तो ग्रेट है। डुगू बोलता है तो मैं ही अकेला बचा हूँ? जिजवान बोलती है ओ शांत हो जाओ, अगर तुम अभी बाहर जाओगे तो तुम मतलब तुम्हें दबा दिया जाएगा, तुम्हारी स्ट्रेंथ तो है ही नहीं कुछ भी, बाहर के लोग स्ट्रॉन्ग है तो तुम्हें जल्दी से कल्टीवेट करना पड़ेगा, अपनी कल्टीवेशन में ध्यान दो, सी ऑफ ट्रू मीनिंग में एंटर करो, फिर लूजंग तुम्हें पिक करने के लिए आ जाएगा। लूजंग बोलता हाँ ये सही बोल रही है ब्रदर, मतलब तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है जल्दी करने की, मैं डेफिनेटली तुम्हें बाहर लेके जाऊंगा। डुगू बोलते ठीक है, तब तक मैं कल्टीवेट करता हूँ अपने ट्रू मीनिंग को यहाँ पे। लूजंग सोच रहे थे बुरी बात है कि न्यानर अभी भी सीक्रेट पैलेस में कल्टीवेट कर रहा है, तो अभी मैं उसको कुछ भी नहीं बोल सकता हूँ, मैं बाद में आऊँगा और कॉपर पीस के बारे में पूछूंगा इससे। फिर हमें अगले दिन East Harbour Heaven Fortified City का सीन दिखाया जाता है, मतलब वहीं पे ही एक बहुत बड़ी शिप होती है। एक इंसान बोलता है हान्यान के पास आके कि लेडी क्यू जियोगोंग तुम लूजंग के लिए इतने ज़्यादा कंसर्न क्यों हो, मतलब इतना क्यों सोच रहे हो उसके बारे में? हान्यान बोलती है कि मेरे खुद के प्लान्स हैं और तुम समझ जाओगे कि मैं करना क्या चाहती हूँ। हान्यान ने वो स्वॉर्ड पकड़ी होती है और वो स्वॉर्ड को टच करके बोल रही होती है फादर इतने सालों के बाद मैंने तुम्हारी बिलोंगिंग्स को फाइंड कर लिया है, ऐसे एक अच्छी चीज़ है, पर इस टाइम डाओ स्वॉर्ड पैलेस में जाना काफ़ी ज़्यादा मुसीबतें लाएगा। लूजंग और बाकी सभी होते हैं ऊपर। लूजंग बोलता है तो ब्रदर हुबाई ने फाइनली सिटी लॉर्ड को दो प्लेसेस दे दिए हैं। हुबाई बोलता है हाँ वो सिटी लॉर्ड है, हमारे ग्रुप के अलावा सिर्फ एक ही पोजीशन बची हुई थी और मैंने उसके फैमिली मेंबर्स के लिए दे दी वो। जिजवान देख रही होती ऊपर, बोलती है इतनी बड़ी फ्लाइंग बोट है, जो पैटर्न है इस वुडन बोट का वो भी कुछ ज़्यादा ही रेयर है। हुबाई बोलता है जो चीज़ें डाउसफोर्ड पैलेस में वो कुछ ज़्यादा ही अमेजिंग है मिस लुओ, ये जो पैटर्न्स हैं जो कि इस वुड में बनाए हुए हैं इनका कुछ ज़्यादा अच्छा इफेक्ट है मन को शांत करने के लिए और फोकस करने के लिए। जिजवान बोलती है कि तुम मेरे को और ज़्यादा एक्साइटेड बना रहे हो। फिर हुबाई हान्यान को ग्रीट करता है और बोलता है कि लेडी क्यू जियोगोंग मैंने जो दस लोग हैं उन्हें असेंबल कर लिया है। हान्यान बोलती है अच्छा चलो चलते हैं, मतलब मैं ऐसे हान्यान ही बोल रहा हूँ, दूसरा नाम मेरे को अच्छा नहीं लग रहा। फिर हमें एक घंटे के बाद का सीन दिखाई देता है, वो चले होते हैं ऐसे डेजर्ट से। लूजंग देख रहा होता है और वो बोलता है कि ऐसे जो फ्लाइंग बोट है कुछ ज़्यादा ही मतलब ट्रैवल कर रही है हेवन फोर्टिफाइड सिटी से, पर अभी भी ये डेजर्ट ही है, ये तो खत्म हो ही नहीं रहा है। तो गाइस एपिसोड नंबर 585 इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद तो लाइक करनी भी, भी लाइक कर दो, शेयर कर दो, साथ कमेंट करके बताओ अगर आपको वीडियो कैसी लगी, सब्सक्राइब करो। तब तक।